सो हेलो Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। Friends, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि यदि आप यूट्यूब पर नए हैं एंड आपको पता नहीं है, तरीका नहीं है कि यूट्यूब पर जल्दी से ग्रो कैसे होते हैं और कैसे आपके वीडियोस पर व्यूज आएंगे, कैसे आपके सब्सक्राइबर बढ़ेंगे ऑटोमेटिक, ठीक है ना। सो हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए फिर आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो Friends, यदि आप यूट्यूब पर नए हैं एंड आपके सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं एंड आपके वीडियोज़ पर व्यूज़ भी नहीं आ रहे हैं, सो ऐसी स्थिति में आप लोग क्या करेंगे कि आपके चैनल पर, यानी कि आपके चैनल पर व्यूज आने लगे, आपके सब्सक्राइबर बढ़ने लगे, जल्दी जल्दी आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए। सो Friends, आपको करना क्या है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो Friends, सबसे पहले आपको ये चीज़ नोटिस करनी होगी कि जब आप यूट्यूब पर चैनल बनाते हैं तो चैनल बनाने के बाद आपका कोई उद्देश्य होता है, यानी कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो बनाने हैं, किस कैटेगरी पर काम करना है, ठीक है। जैसे कि पहला कैटेगरी, कई कैटेगरी होती हैं, तो यदि आपने चैनल बनाया हुआ तो पहले सोचा हुआ कि मुझे अपने चैनल पर केवल पढ़ाना ही पढ़ाना है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ये हुई। या फिर दूसरी कैटेगरी हो सकती है, जैसे कि आपको गाने पसंद है तो आप अपने चैनल पर खुद के गाने बना बना कर डाल रहे हैं, या फिर आप स्टेटस डालते हैं अपने चैनल पर, मतलब कि एक कैटेगरी में आप काम करते हैं। बट दोस्तों, इस कंडीशन में होता क्या है कि आपको लगातार एक ही कैटेगरी में वीडियो बनाना होता है। एक चैनल ये हो सकता है कि आप उस चैनल पर एक ही कैटेगरी की वीडियो डालते हैं, ठीक है। और जो दूसरी <clears throat> जो दूसरे टाइप का चैनल हो सकता है वो ये हो सकता है कि आपने चैनल बनाया और आपका कोई उद्देश्य नहीं है कि मुझे कौन सी कैटेगरी पर काम करना है, ठीक है ना। बट आपका उद्देश्य ये है कि मुझे यूट्यूब से पैसे कमाने हैं। सो Friends, इस कंडीशन में भी आप लोग यूट्यूब पर ग्रो कर सकते हैं। पर दोस्तों, दोनों ही तरीके थोड़े से टफ हैं, क्योंकि यूट्यूब पर आने के बाद तुरंत ही सफलता किसी को नहीं मिलती है, थोड़ा सा मेहनत लगता है, यानी कि एक दो महीने, तीन महीने, चार महीने आपको यूट्यूब को देने होते हैं, ठीक है। तो Friends, यदि मैं अपनी राय दूं कि आप यूट्यूब पर कैसे सफल हो सकते हैं, सो दोस्तों मेरा जो तरीका है ये है कि यदि आप एक नया यूट्यूब चैनल बनाते हैं तो उस पर आप कोई कैटेगरी सेलेक्ट मत करिए। मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको नए चैनल पर अलग अलग कैटेगरी की वीडियो डालना है, चाहे आप कॉमेडी डाल सकते हैं, बट याद रहे खुद की कॉमेडी डालना है, दूसरे के वीडियो उठा करके नहीं डालना, ठीक है ना। यदि आप यूट्यूब पर सफल होना चाहते हैं तो आपको खुद के वीडियो डालना है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी पर वीडियो बनाइए, चाहे आप फिल्मों का रिव्यू करिए, चाहे आप कॉमेडी बनाइए, चाहे आप एजुकेशन रिलेटेड वीडियोज बनाइए, बट आपको खुद के वीडियो डालना है, बना करके, एडिट करके, मेहनत करके। और एक चीज़ और होती है, जब कोई टॉपिक ट्रेंडिंग में चल रहा होता है, जैसे कि कभी-कभी कोई कॉमेडी वगैरह ट्रेंडिंग में चलती हैं, कभी-कभी कोई सॉन्ग कॉमेडी ट्रेंडिंग में चलता है, कभी-कभी कई बार ऐसा होता है कि बहुत से टॉपिक जो है ट्रेंडिंग में चलते रहते हैं। जैसे कि एक बार हमारे सुपर हीरो सुशांत सिंह जी की डेथ हो गई थी, तो वो टॉपिक महीनों ट्रेंडिंग में चले, ठीक है ना। जितने भी वीडियो उन, उनके ऊपर बनते थे सभी वीडियो वायरल हो जाते थे। कुछ दिनों की पहले की बात करूं तो अभी कच्चा बादाम ट्रेंडिंग में चल रहा था, ठीक है ना। तो कच्चा बादाम केवल सॉन्ग ही नहीं, कच्चा बादाम शब्द को ही लेकर, कच्चा बादाम का शब्द यूज करके और कई सारे लोग जो अलग अलग कैटेगरी के वीडियो बनाए हैं और उन पर वो वीडियो दोस्तों उनका वायरल भी हो गया, अच्छा खासा रैंक किया, ठीक है ना। तो जो ट्रेंडिंग होता है दोस्तों, तो वायरल टॉपिक होता है, तो उस टॉपिक पर भी आप काम कर सकते हैं यदि आपने किसी एक कैटेगरी में चैनल नहीं बनाया है तो, ठीक है ना। अब होगा क्या दोस्तों, इससे रिजल्ट क्या निकल कर आया है कि देखिए, जब आप नए चैनल पर वीडियो डालते हैं तो आपके किसी वीडियोज़ पर व्यूज़ बहुत कम आते हैं, दस पाँच व्यूज आते हैं या बीस तीस व्यूज आते हैं, चालीस पचास व्यूज। बट आप यदि कोई वीडियो आपके चैनल से वायरल हो गया, जिस भी टॉपिक का, जिस भी कैटेगरी का वीडियो आपके चैनल पर वायरल हो गया, जैसे मान चलिए कि कच्चा बादाम, तब आपको करना क्या है, कच्चा बादाम से रिलेटेड कई सारे वीडियो बनाना है। तो जो आपके सब्सक्राइबर गेन होंगे तो उसी कैटेगरी के सब्सक्राइबर होंगे और आपको हमेशा उसी कैटेगरी पर काम करना होगा, कच्चा बादाम से रिलेटेड। या फिर आप किसी और कैटेगरी का वीडियो ट्राई कर सकते हैं यदि आपकी ऑडियंस उस कैटेगरी की वीडियो पसंद करती है। बट यदि आप लोग पहले से एक कैटेगरी में काम करते हैं तो उसका बेनिफिट ये होगा कि जब आप वीडियो बनाते हैं तो कोई वीडियो आप वायरल हो गया, ठीक है ना। मान चलिए कि आपने सौ वीडियो बनाए और सौ वीडियो में से आपका एक वीडियो वायरल हो गया, ठीक है ना, और आपने सभी वीडियो उसी कैटेगरी के बनाए हैं, एक कैटेगरी के। मान के चलिए कि कॉमेडी से रिलेटेड कैटेगरी है आपकी या फिर एजुकेशन से रिलेटेड कैटेगरी है आपकी, तो आपकी उसी कैटेगरी में से एक वीडियो वायरल हो जाता है। तो अब जो सब्सक्राइबर आएंगे तो उसी कैटेगरी के आएंगे, ठीक है ना। तो अब होगा क्या कि जब नेक्स्ट वीडियो डालेंगे तो हो सकता है कि आपका नेक्स्ट वीडियो भी चलने लग जाए, वायरल हो जाए, ठीक है ना। ऐसे ही होता है, धीरे धीरे ही चैनल ग्रो होते हैं। अब उसके बाद होगा क्या कि देखिए, जो आपने पहले से कैटेगरी सिलेक्ट की थी तो अब उसी तरह के आपके ऑडियंस भी बन गई, ठीक है ना, उसी तरह के आपके सब्सक्राइबर हो गए, फॉलोअर हो गए और उसी तरह के उनको आप वीडियो चाहिए आपके द्वारा, ठीक है ना। सब होगा क्या कि जब भी आप लोग कभी उस तरह से के वीडियो डालेंगे, जैसे मान के चलिए कि आपने एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो बनाया, तो अब जब नया वीडियो आप बनाएंगे एजुकेशन से रिलेटेड तो ब्राउज फीचर से ब्राउज फीचर से आपके वीडियोज़ पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज आ जाएंगे। यानी कि मैं तकरीबन मान के चलूँ कि यदि आपके दस हज़ार सब्सक्राइबर हैं, ठीक है ना। अब आपने देखिए आपका चैनल एक कैटेगरी का है और आपके उसी कैटेगरी में दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं, तो जब आप वीडियो डालते हैं नेक्स्ट टाइम तो आपकी वीडियो में कम से कम पंद्रह सौ दो हज़ार व्यूज आएंगे, ठीक है ना, कम से कम एटलीस्ट हर वीडियो में इतने व्यूज आने लगेंगे। और फिर हो सकता है कि उसी में से कोई वीडियो आपका वायरल हो जाए, तो यानी कि नेक्स्ट टाइम भी वायरल हो जाए। वायरल होने का मतलब यह है कि अच्छा खासा चल जाए, पचास हज़ार एक लाख तक चल जाए, दो लाख तीन लाख ज़्यादा भी चल सकता है, ठीक है ना, कोई लिमिट नहीं है चलने की। तो हो सकता है कि भले आपके सब्सक्राइबर दस हज़ार हैं, बट आप जब नेक्स्ट टाइम वीडियो डालते हैं तो भले ही आपका वीडियो ज़्यादा रैंक ना करे और सर्च रिजल्ट में ना आए, यूट्यूब आपकी वीडियो को सजेस्ट ना करे दूसरे लोगों के पास, बट जो ब्राउज फीचर होता है तो ब्राउज फीचर से आपकी वीडियो में एटलीस्ट दस हज़ार सब्सक्राइबर में एटलीस्ट दो हज़ार पच्चीस सौ या फिर पंद्रह सौ दो हज़ार के आसपास व्यूज़ आएंगे ही आएंगे। और इतने में दोस्तों आप स्टार्टिंग में यूट्यूब से अच्छी खासी अर्निंग कर पाएंगे, आपका खर्चा चलेगा और लगभग दस पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आप मंथली कमा सकते हैं, ठीक है ना। फिर धीरे धीरे आपका चैनल ग्रो होता रहेगा, सब्सक्राइबर बढ़ते रहेंगे और ऑटोमेटिक आपकी वीडियोज़ में अच्छे खासे व्यूज आने लगेंगे। तो दोस्तों ये होता है यूट्यूब पर दो तरीके से ग्रो होने के रास्ते।